गाजी पूर बॉर्डर पर किसानों ने लगाया कोलू, राकेश टिकेट ने निकाला गन्य का रस गाजी पूर बॉर्डर पर चल रहे आंदोलन में रभी बार को भारतिय किसान यूनियन के प्रवक्ता राकेश टिकेट ने बेलो वाले पुराने कोलू को ट्रैक्टर से चलवा कर सरकार को संदेज देने का प्रयास किया जमीन पर बैठे राकेश टिकेट ने अपने हातों से गोलू में गन्य लगाए और गन्य का रस निकाल कर आंदोलन कारियों को पिलाया इस बीच राकेश टिकेट ये भी कहना नहीं बूले कि गन्य के से रस तभी निकलता है जब ये लोहे के बड़े बड़े पिंडों के बीच पेरा जाता है उन्होंने बताया कि मतलब साफ है सरकार पर जब तक जोर दबाव नहीं पड़ेगा वह कुछ देने वाली नहीं है